मैं सुने जाहिए आपका सामाने ज्यान गुरुप परिवार की तरफ से स्वागत करता हूँ आज हमारा टोपिक उत्परेड़क के बारे में समझेंगे पढ़ेंगे और जानेंगे टोपिक सुरू करने से पहले आपको बता दें आप हमारे चैनल को लाइक, सस्क्राइब और सेर करना न भूले ठीक है और आप हमारे चैनल के बेल आइकन को दबा कर जो आने वाले वीडियो है उनके नोटिपिकेसन आप जल्दी प्राप्ते कर पाएंगे इसलिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, सस्क्राइब करें और सेर करना न भूले ठीक है इसके पहले वाले वीडियो में जिसको मैंने उत्प्रेरक बहाब एक बोला था उसके में अपने उत्प्रेरक की परिवासा, उत्प्रेरक के गुण के बारे में अपने देखा था आज अपन चर्चा करते हैं उत्प्रेरक के प्रकार तो सब द्यान से इसको समझें, एक्जाम की दरश्टी से उत्प्रेरक के प्रकार बहद इंपोटेंट है तो आप मेरे साथ में इस टोपिक के लिए बने रही है ठीक है और इसको लाज तक देखिए और लाइक सेर और सस्क्राइब बिल्कुल करें तो देखिए अपन पढ़ रहे थे उत्प्रेरक के प्रकार और उत्प्रेरकों को ठीक है अलग-अलग अवस्ताओं के आदार पे अपने अलग-अलग बागों में बाटाता ये पहले वाले वीडियो में अपने देखाता तो पहले देखिए पहला देखते हैं अपन बोतिक अवस्ता के आधार पे किस अवस्ता के आधार पे बोतिक अवस्ता के आधार पर जहां से देखिए बोतिक अवस्ता के आधार पे ठीक है सबसे पहले बोतिक अवस्ता के आदार पे अपन देखते हैं समांगी उत्प्रेरक देखिए समांगी और दूसरा है विस्मांगी तो देखिए ये परकार उनकी बोतिक अवस्ता के आदार पे है तो देखिए कोई भी अभी किरिया होती है इधर बता देते हैं कोई भी अभी किरिया होती है उस अभी किरिया के तीन महत वे पूर भाग होते हैं एक आपका होता है उत्पाद और एक आपका होता है उत्प्रेरक ये तीन कोई भी अभी किरिया है उस अभी किरिया के महत वे प श्कून बाग होते हैं, तो ज्मान से देखिए, अगर तीनों की अवस्ता एक ही है, आपको बता दे पहले वाले वीडियो में भी अपने जिक्र किया था, पधार्थ की तीन अवस्ता होती है, ठोस धरौल, जेस, अगर तीनों की अवस्ता सेयम है, तो वो आपका क्या होगा? किसी रासाइनिक अभी किरिया में अभी किरिया में बाग लेने वाले बाग लेने वाले अभी कारेक अभी कारेक उत्पाद वे उत्प्रेरक तीनों की एक ही एक ही अवस्ता में होते हैं अवस्ता में होते हैं उन्हें समांगी उत्प्रेरक कहते हैं और इस प्रकार की अवस्ता जो होती है उसे समांगी उत्प्रेरक कहते हैं उदार देखिए ध्यान से मैंने आपके सामने लिखा SO2 डीवे SO2 sulfur dioxide sulfur dioxide की अपने reaction किस से कराते है O2 से oxygen से कराते है तो किसका निर्मान होता है sulfur trioxide का निर्मान होता है और से अंदर उठारिक क्या काम में लेते है N0, nitrous oxide तो देखिए आपके सामने ये जो भाग है वो क्या है अभी कारत है इसके अंदर ये भी कौन सी अवस्ता में गेस ये भी कौन सी अवस्ता में गेस और आपका उत्पाद है उसकी भी कौन सी अवस्ता है गेस इसका मतलब दिनों की अवस्ता क्या है समान है तो ये किसका उधारन होगा समानगी उत्प्रेरक का उधारन होगा यहाँ पे इस अभी किरिया में एनों किसके रूप में काम करता है उत्प्रेरक के रूप में कारिये कर रहा है तो यह किसका है समांगी उत्प्रेरक दूसरा देखिए इसी का इप्रकार देखते हैं विसमांगी उत्प्रेरक विसमांगी उत्प्रेरक में देखिए यदि किसी रासाइनीक अभी किरिया में बाग लेने वाले अभी कारेक वे उत्प्रेरक की बोतिक अवस्ता अलग अलग होती है उसे विसमांगी उत्प्रेरक कहते हैं विसमांगी उत्प्रेरक कहते हैं उसे किस परकार का बोलेंगे विसमांगी देखिए बहुत इंपोर्टेंट उधारन है अभी किरिया एफी ठीक है यहने उत्प्रेरक क्या काम में लिया एफी और क्या बन गया टू एफी इसको अमोनिया के निर्मान की अभी किरिया आया है बरविदी के नाम से भी जानते हैं तो देखिए आपके सामने अभी कारेक कौन सा है गेस गेस, उत्पात भी कौन सी हवस्ता में गेस परन्तु आपका जो उत्प्रेरक है वो कौन सी हवस्ता में है इसका मतलबी सबी किया में एफी किसके रूप में काम करता है उत्प्रेरक ये पुदारन अपन ने देखा था वरस्पती तेल है उसके अंदर वो लिक्विड अवस्ता में है आइड्रोजन है वो भी किस परकार का है आपको पता है आइड्रोजन भी किस परकार का है ये सवस्ता में और वरस्पती घी है वो सोलीड या सेमी सोलीड और उसके अंदर राम में लिया निकल और निकल आपको पता है तो वो भी किसका एकजामपल होता है इसमागी अगला परकार देखिए द्यान से दूसरा परकार किसके आदार पर लेते ध्यान से देखिए दूसरा किरिया के आधार पर किरिया के आधार पर किरिया के आधार पर चार प्रकार कितने प्रकारों में बाटा गया है किरिया के आधार पर उत्प्रेरोकों को चार बागों में बाटा गया है सबसे पहला देखिए दनात्मक उत्प्रेरक जिसको पोजेटिव केटे लिस्ट भी बोलते हैं देखिए द्यान से दनात्मक उत्प्रेरक वे उत्प्रेरक जो अभी किरिया की दर को बढ़ा देते हैं उन्हें क्या बोलते हैं दनात्मक उत्प्रेरक कहते हैं किसी भी रासाइनिक अभी किरिया के वेग में वर्दी करने वाले उत्प्रेरक दनात्मक उत्प्रेरक कहलाते हैं यह उदारण अपने पहले भी देखा था 2SO2 प्लस O2 क्या बन गया 2SO3 और यहां पर अपने क्या नाम लिया कौन सा उत्प्रेरक काम लिया था नाइट्रस ओक्साइड तो देखिए नाइट्रस ओक्साइड की मातरा मिलाते ही आपका सल्प डाइओकसाइड किस से जल्दी ओक्सिजन से किरिया करके सल्प ट्राइओकसाइड में बदल जाएगा यह एकजामपल मैंने आपको बता रहा था वनस्पती तेल पलस हाइड्रोजन गेस और किस में बदल गया वनस्पती घी में यहां आपका कौन सा उत्प्रेरक काम में आ रहा है निकल निकल उत्प्रेरक है और निकल इस अभी क्रिया की गती को क्या कर रहा है बढ़ा रहा है तो ये किसका उधारण होगा दनात्मक उत्प्रेरग दूसरा प्रकार देखिए लिनात्मक उत्प्रेरग मैंने आपको बताया था किसी भी रासाइनिक अभी किरिया के वेक्ज में कमी करने वाले उत्प्रेरग रिनात्मक उत्प्रेरग कहलाते हैं क्या कहलाते हैं रिनात्मक उत्प्रेरग कहलाते हैं उधारण देखिए 2SO2O2 ठीक है 2H2O2 ठीक है ये उधारण वेजी वेरी इंपोटेंट है इसमें अपने क्या लिया गिलिस रोल क्या काम मिलिया? Hydrogen Paroxide है Hydrogen Paroxide से जलके निर्मान की अभіш किरिया है तो देखिए इसमें किसकी मात्रा मिला दे गिलिस रोल की तो गिलेसरोल एक परकार का इस अभी किरिया की वेक को क्या कर देता है कम कर देता है इसलिए ये किसका एक्जामपल है दिनात्मत उत्प्रेरक का एक्जामपल है उसके बाद में देखिए अगला कौन सा है आपको पता है कौन सा है सवते उत्प्रेरक सवते उत्प्रेरक वे उत्प्रेरक जो अभी किरिया के अंदर उत्पाद के रूप में बनते हैं और वो ही आगे जाकर किसका काम करते हैं उत्प्रेरक का काम करते हैं उन्हें क्या बोलते हैं सवते उत्प्रेरक के बोलते हैं एसी अभी किरिया जिसमें बनने वाले उत्पाद की उत्प्रेरत की बाती कारिये करते हैं उन्हें सवत्य उत्प्रेरक के नाम से जानते हैं एक बहुत इंपोर्टेंट एक्जामपल है CS3COC2H5 ठीक है ये क्या एस्टर भी बोलते हैं या इसका नाम क्या हो जाएगा एतिल एसीटेट एतिल एसीटेट और एतिल एसीटेट की रियक्शन जल से कराई तो क्या बना CS3COH प्लस C2H5OH ठीक हैं तो आपके सामने ये कौन सा एसीटिक अमल है क्या है ये एसीटिक अमल है और ये क्या है एथेनोल तो इस अभी किरिया में जो एसीटिक कमल है उसका निर्मान होगा और वही आगे जाकर किसका काम करेगा उत्प्रेरक का कारिये करेगा तो ये किसका एक्जामपल हो गया इसको सवत्र पूफ्रेरक को इंग्लिश में ऊटो कैटेलिस्ट से भी जाना जाता है अगला देखिए जे उत्प्रेरक जिसको बायो केटेलिस्ट बोलते हैं ठीग है बायो के इसक्रियों में होने वाली उपापचे रियाओं के लिए अत्ति महत्वपून होते हैं यह याने जेव रासाइनिक अभी किरिया की जेव रासाइनिक अभी किरिया की गती को कम या ज्यादा या परिवर्तित करते हैं परिवर्तित करते हैं एसे पदार्त क्या कहलाएंगे एसे पदार्त जेव उत्प्रेरक कहलाते हैं यह उत्प्रेरक कहलाते हैं जहां से देखिए एसे पदार्त क्या कहलाएंगे यूरिया किसका फॉर्मूला है यूरिया और यूरिया तो आजल से अफगटन कराया तो क्या बनार तू अनस त्री प्लस यूर तू और यहां पे जो आपका यूरियेज नाम का जो उत्प्रेरक हैं वो क्या करता है यूरिया को अमोनिया में बदलता है अमोनिया में बदलने का काम करता है एक बहुत इंपोर्टेंट माल तोज गुलकोज और कौन सा माल टेज जो आपका है वो जे उत्प्रेरक है तो देखिए गुलकोज को एलकॉल में बदलेंगे तो माल्टेज एक एंजाइम है जो किसका काम करेगा जे उत्प्रेरक का अगला प्रकार देखिए लास्ट है किरिया सीलता के आदार पर किरिया सीलता के आदार पर किरिया सीलता के आदार पर किसकी किरिया सीलता उत्प्रेरक की किरिया सीलता के आदार पे दो बाग देखें एक तो आपका क्या है उत्प्रेरक वर्दक और एक आपका उत्प्रेरक विस इसके अंदर क्या होता है उत्प्रेरक वर्दक और उत्प्रेरक जो विस है वो उत्प्रेरक की किरिया सीलता को कम जादा करते है ना कि अभी किरिया की किरिया सीलता को कम जादा करते है तो ये किसके आदार पर है उत्प्रेरक की किरिया सीलता के आदार पर तो देखिए सबसे पहले वे सबी पदार्थ जिने अभी किरिया में मिलाने पर उत्प्रेरक की किरिया सीलता में वर्दी हो जाती है उधारण देखिए क्या होगा एंटू प्लैस ठीस तू हभी किरिया टू ऐनसत्री dolori का यह क्या काम में लेंगे एफी और र एमो क्या काम में लिया एक उदारण और बेंगे लिले तेल और यहां पे अपनको पता है निकल के साथ में कोपर और यहां पर आइड्रोजन गेस आयए और किसमें बदला वनस्पती घी में तो देखिए पहले वाले एक्ζामपल में एफी क्या है उथपरे रख है और आपका एमो क्या है उथपरे रख वर्द है जो एफी की सेल्टा को क्या करता है बढ़ाता है अगले निककल और अपर eh तो निकल तो क्या है उत्परेरक्वर्दक की तरह कारिये करता है तो एक्जाम के लिए यह important है आपका FE और MO मे कोन सब्परेरक्वर्दक की तरह काम करता है तो मो किसके रूप में उत्प्रेरख वर्दक की तरह कारिये करेगा अगला देखिए वह उत्प्रेरख विस वे सभी पदार्थ जिने अभी किरिया में मिलाने पर उत्प्रेरख की किरिया सीलता में कमी हो जाती है उन्हें क्या बोलेंगे उत्प्रेरख विस बोलेंगे एक्जामपल देखिए N2 प्लेस 3S2 2NS3 और यहां अपन को पता है FV के साथ में यदि कार्बन मोनो उकसाइड लेंगे तो उत्प्रेरख विस की तरह कारिये करेगा तो FV और CO तो FV तो क्या है आपका उत्प्रेरख और CO क्या है उत्प्रेरख विस तो इस परकार के जो एक्जामपल है वो अभी किरिया की के बारे में बताते हैं तो देखो इसके जो एक्जामपल है वो बहुत इंपोटेंट है इनको आप देखें समझें और इनके बारे में आगे और स्टेडी करें तो देखिए आपको दो पार्ट एक पहले हो चुका थ एक यह दोनों पार्ट को मिला कर आपका उत्प्रेरक का जो टोपिक है वो कंप्लीट होता है इसलिए इस चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें और सेर करें ओके